तीन सो किलो मीटर की एवरेज देती है यह कार जी हाँ आपने सही सुना है देश की जानी मानी कार निर्माता कमपनी टाटा मोटर्स ने अपनी नई इलेक्ट्रोनिक कार नेक्सन इवी को लॉंच कर दिया है और आधूनिक फीचर से लेस यह कार सिंगल चार्ज में तीन सो किल की रेंज देती है नेक्सन इवी एक इलेक्ट्रोनिक एस्यूवी है और इस कार को जिप्ट्रोन टेक्नोलोजी के उपर बनाया गया है और आज के इस वीडियो में आप इस शांदार इलेक्ट्रोनिक एस्यूवी के बारे में जानने वाले हैं तो आखिर तक बने रहिएगा हमारे साथ और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप भविश्य में भी ऐसे ही फायदे मंद प्लस Real Auto News सबसे पहले ही जान पाएं इस कार के लॉंचिंग इवेंट में कमपनी के CEO और मैनेजिंग डिरेक्टर ग्यूंटर बस्चक ने कहा के Green Technology अब कमपनी का अगला मंत्र है भारत में सरकार इलेक्ट्रोनिक वाहनों को बढ़ावा दे रही है और Tata Motors इस सेगमेंट का लीडर बनने के लिए अपने कदम आगे बढ़ा रही है और भारत में नेक्सन इवी का मुकाबला हुंडा की कोना और MG Motors की ZS EV से होगा नई Tata नेक्सन इवी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है और कमपनी के दावे के मुताबिक यह कार 60 मिनिट में 80% तक चार्ज हो जाती है वही 15 एंपेर प्लग पॉइंट के जरीए भी चार्ज हो सकती है और नॉर्मल चार्जर से अगर आप इस SUV को चार्ज करेंगे तो इसे 20 से 80 प्रतिशत तक चार्ज करने में 8 घंटेल लग सकते हैं इसलिए हम तो आपको यही सला देंगे कि इस शांदार SUV को CCS2 फास्ट चार्जर से चार्ज करना ज्यादा अच्छा है अब आप सोच रहे होंगे कि चार्जिंग तो बढ़िया फास्ट हो रही है लेकिन इसकी बैटरी के साथ वारंटी कितनी मिलेगी तो उस बात की भी आप टेंशन करना छोड़ दीजिए क्योंकि इस SUV में 30.2 किलो वार्ट की बैटरी दी गई है जिसके साथ कमपनी 8 साल या 1.6 लाख किलो मिटर की वारंटी दे रही है वहीं कमपनी के मुताबिक यह बैटरी IP67 रेडिट है और सबसे खास बात ये है कि एक बार फुल चार्ज करने पर यह कार 300 किलो मिटर की रेंज देती है पावर की बात करें तो नेक्सन ईवी SUV में दी गई मोटर 129 PS की पावर और 245 न्यूटन मीटर का पीक टार्क जनरेट करती है सेफटी फीचर्स की बात की जाए तो नेक्सन ईवी में कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल ड्यूल एयर बैग्स EBD के साथ ABS जैसे शांदार फीचर्स दिये गए है साथ ही नेक्सन ईवी में लिक्विड कूल बैटरी पैक और बच्चों की सीट के लिए ISO FIX एनकोरेज भी दिया गया है कमपनी का कहना है कि गरहक इलेक्ट्रोनिक कार अपना कर पांच सालों में लगबग 2,8,035 रुपे तक की बचत कर सकते हैं इस कार की प्री बुकिंग कल से शुरू हो जाएगी इसकी कीमत का खुलासा इसके शोरूम पर उपलब्ध होने के बाद पता चलेगा तो दोस्तों आपको नई नेक्सन इवी पसंद आई की नहीं और आपको इलेक्ट्रोनिक कार्स पसंद है की नहीं हमें कमेंट्स में जरूर बताईए और वीडियो को लाइक और शेर करके इस पर अपना प्यार बरसाईए धन्यवाद